इस बार IPL 2025 में Mega Auction का आयोजन होगा और December में Most Likely IPL 2025 का Mega Auction देखने को मिलेगा IPL 2025 को लेकर तरह तरह की खबरें चल रही हैं और इस वक्त जो RTM और Players Retention को लेकर खबरें चल रही हैं उस पर एक बड़ी Update सामने निकल कर आई है दरसल एक Media Reports के मताबिक BCCI इस बार 5 प्लेयरों को Retain करवा सकती है और इसके अलावा एक Right to Match Card के तहत प्लेयर भी लिया जा सकता है तो यानि BCCI इस बार 5 प्लेयर Retention और एक Right to Match Card के तहत टीमों को 6 प्लेयर को लेने की मौलत दे सकती है अब ऐसे मैं अगर देखा जाए तो उन टीमों को काफी जादा इससे मदद मिलेगी जिनका एक Core Setup IPL में रहता है जिसमें चेननी Super Kings का नाम है इसके अलावा Mumbai Indians की टीम का नाम है तो इन टीमों को इस नियम से काफी जादा मदद मिलने वाली है अब तक जो नियम चलता था उसमें चार प्लेयर से रीटेन किये जाते थे और Right to Match Card का इस्तेमाल भी टीमें कर लिया करती थी लेकिन फिलाल अगर देखा जाए तो इस IPL के लिए नियमों को बदला जाएगा इसके अलावा टीम पर्स को लेकर भी एक बड़ी अपडेट सामने निकल कर आई है दरसल टीम का जो पर्स कैप है उसको 115 से 120 करोड रुपे किया जा सकता है जो कि अभी तक 100 करोड रुपे के तहत यूज किया जाता था टीमों के द्वारा इनी टीमों के पास एक पर्स कैप हुआ करता था जिसमें 100 करोड रुपे हुआ करते थे लेकिन अब 115 से 120 करोड रुपे उसको कर दिया जा सकता है फिलाल अगर देखा जाए तो टीम जो प्लेयर्स को रिटेन कर सकती है उस पर जो बड़ी अप्डेट सामने निकल कर आ रही है वो यही है कि पांच प्लेयरों को टीम रिटेन कर सकती है इसके अलावा एक राइट टू मैच कार्ड टीम अपना सकती है अब इसमें अगर देखा जाए तो MS Dhoni इसके अलावा जो तमाम दिगज सीनियर प्लेयर हैं उनको भी टीम में रिटेन कर सकती है इसके अलावा जिन टीमों का एक कोर सेट अप रहता है जैसे चेंड़ी सुपर किंग्स जो की जादतर एक कोर सेट अप यानि एक सेट अप प्लेयर्स हमेशा के लिए रखते हैं तो उनको भी काफी जादा मदद मिलने वाली है इसके अलावा मुम्मे इंडियन्स को मदद मिल सकती है इसके अलावा अगर देखा जाए तो Kolkata Night Rudder जिनका एक सेट अप बना हुआ है जिसमें अगर देखा जाए तो कई खिलाडी उनके ऐसे हैं जो कि पिछले कई सालों से टीम का हिस्सा है तो ऐसे में Mega Auction में इन टीमों को भी काफी मदद मिलती हुई दिख सकती है तो अब देखना होगा कि IPL Retention को लेकर क्या अपडेट सामने निगल कर आती है लेकिन मीडिया रिपोर्ट की माने तो 5 प्लेयर्स को Retain करने वाला ये नियम BCCI लागू कर सकती है इस ख़बर में इतना ही स्पोर्ट से जूरी तमाम ख़बरों के लिए One India Hindi के साथ बने रहे